हेलो, पिछली वीडियो में हमने JavaScript में if statement, if else statement, if else if statement और स्विच स्टेटमेंट के बारे में जाना। आज हम इस वीडियो में loopingstatement में फर्स्ट लूप for loop के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम for loop की डेफिनेशन जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है, for loop में लूप तब तक चलता रहता है जब तक कि स्पेसिफाइड नंबर तक ना पहुंच जाए। तो ये for loop की डेफिनेशन है। इसके बाद यहाँ पे हम for loop का सिंटैक्स जानेंगे। तो इसका सिंटैक्स है फॉर, यहाँ पे ये देखो फॉर लगाएंगे, इसके बाद राउंड ब्रैकेट में लिखेंगे इनिशियलाइजेशन, यहाँ से वैल्यू हम स्टार्ट करेंगे, इसके बाद सेमीकोलन, इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे, इसके बाद फिर सेमीकोलन, इसके बाद यहाँ पे इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट हम यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आगे करली ब्रैकेट को ओपन करेंगे, इसके बाद यहाँ पे JavaScript स्टेटमेंट ये लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। तो ये for loop का सिंटैक्स है। इसके बाद यहाँ पे for loop का प्रोग्राम है, तो इसको हम आगे करेंगे। तो नोटपैड में हमने html के अंदर यहाँ पे JavaScript के कोड को लिखा हुआ है। यहाँ पे हम for loop को करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है html, इसके बाद लिखा हुआ है बॉडी, इसके बाद यहाँ पे हेडिंग को यूज़ किया हुआ है एच वन, इसके बाद यहाँ पे JavaScript के कोड को लिखा हुआ है। यहाँ पे ये देखो script language is equal to JavaScript ये लिखा हमने। इसके बाद यहाँ पे वेरिएबल एक्स, इसके बाद सेमीकोलन लगाया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे फॉर लिखा हुआ है और यहाँ पे राउंड ब्रैकेट में हमने लिखा हुआ है ये देखो x is equal to zero. तो ये जो x is equal to zero है ये है इनिशियल वैल्यू, जीरो जो है इनिशियल वैल्यू है, यहाँ से जीरो से हम स्टार्ट कर रहे हैं। इसके बाद सेमीकोलन और इसके बाद यहाँ पे लगाई हुई है कंडीशन। ये देखो कंडीशन क्या है, x is less than twenty one. तो यहाँ पे ये जो वैल्यू आनी चाहिए वो x is less than twenty one आनी चाहिए। इसके बाद सेमीकोलन, इसके बाद ये जो आगे लिखा हुआ है इसको बोला जाता है इंक्रीमेंट। तो यहाँ पे x और इंक्रीमेंट ऑपरेटर यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे राउंड ब्रैकेट को क्लोज किया हुआ है। तो यहाँ पे क्या प्रिंट होना चाहिए, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, यहाँ पे x और यहाँ पे सेमीकोलन लगाएंगे। इसके बाद यहाँ पे स्क्रिप्ट को बंद करेंगे, हेडिंग को बंद करेंगे, इसके बाद बॉडी को बंद करेंगे, इसके बाद html को बंद करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम फाइल टैब पे जाएंगे और इसको हम सेव करेंगे। ये देखो सेव एज पे क्लिक किया। सेव एज पे क्लिक करने के बाद किस नाम से इसको सेव करना है, तो यहाँ पे हम नेम लिखेंगे। हमने यहाँ पे नेम लिखा ए एस डी ये नेम दिया फाइल नेम। इसके बाद एक्सटेंशन लगाएंगे डॉट एच टी एम एल, ये लगाया। लगाने के बाद इसको कहाँ पे सेव करना है, यहाँ पे डेस्कटॉप पे सेव करना है। इसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद इसको यहाँ पे मिनिमाइज़ करेंगे। इसके बाद मिनिमाइज़ करने के बाद ये यहाँ पे डेस्कटॉप पे आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे हम इसको ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे वैल्यू प्रिंट होके आ जाएंगी। तो इनिशियल वैल्यू यहाँ पे हमने क्या भरी हुई है, जीरो। ये देखो फोर, इसके बाद यहाँ पे x is equal to zero. तो जीरो क्या है यहाँ पे इनिशियल वैल्यू कहाँ से स्टार्ट होनी चाहिए, तो यहाँ पे भरा हुआ है हमने जीरो, तो यहाँ पे जीरो, ये देखो जीरो आ गया। इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है कि x is less than twenty one, तो ये जो वैल्यू आनी चाहिए लेस देन ट्वेंटी वन, तो लेस देन ट्वेंटी वन का मतलब होता है कि ये ट्वेंटी तक आएंगी। तो ये देखो zero one two three four five, और ये कहाँ तक है, ये ये देखो ट्वेंटी। इसके बाद आगे हमने यहाँ पे यूज़ किया था इंक्रीमेंट ऑपरेटर। ये देखो इंक्रीमेंट ऑपरेटर का मतलब है यहाँ पे एक एक वैल्यू यहाँ पे बढ़ रही है। ये देखो वन, इसके बाद टू, इसके बाद थ्री, इसके बाद फोर, इसके बाद फाइव, इस हिसाब से ये वैल्यू बढ़ रही है। तो ये है इंक्रीमेंट। इसके बाद यहाँ पे ये जो वैल्यूज़ आई हुई हैं, अगर हम ये चाहते हैं कि ये वैल्यू जो है डिक्रीमेंट में आए, जैसे यहाँ पे ट्वेंटी वन आए, इसके बाद ट्वेंटी आए, उसके बाद नाइनटीन आए, उसके बाद एटीन आए, उसके बाद सेवनटीन आए और लास्ट में जो है वो वन आए। तो इसको हम यहाँ पे कैसे करेंगे, इसको करने के लिए हम यहाँ पे For loop यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे ये जो इनिशियल वैल्यू है यहाँ पे लिखा हुआ है जीरो, तो यहाँ पे इनिशियल वैल्यू हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको जीरो को मिटाते हैं और यहाँ पे लिखेंगे ट्वेंटी वन। ये ट्वेंटी वन किया और ये आगे जो कंडीशन लगाई हुई है x is less than twenty one, इसकी जगह हम क्या करेंगे, ये लेस देन की जगह यहाँ पे ग्रेटर देन करेंगे। ये ये ग्रेटर देन किया, ग्रेटर देन करने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे हम जीरो। तो यहाँ पे ग्रेटर देन जीरो, इसका मतलब ये है कि वैल्यू जो है एक से स्टार्ट होगी, ट्वेंटी वन, उसके बाद ट्वेंटी, उसके बाद नाइनटीन, उसके बाद एटीन और लास्ट में कहाँ तक जाएगी ये वैल्यू वन तक। ये देखो ग्रेटर देन जीरो, यहाँ पे ये कंडीशन हमने लगा दी। इसके बाद यहाँ पे हमने इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ किया हुआ है, इसकी जगह हम डिक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हम इसको मिटाते हैं और यहाँ पे डिक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ किया। ये करने के बाद हम फाइल को सेव करेंगे। ये फाइल पे गए, सेव पे क्लिक किया, ये फाइल सेव हो गई। अब जब हम यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे तो हमारे सामने क्या आएगा, ट्वेंटी वन आएगा, इसके बाद ट्वेंटी आएगा, उसके बाद नाइनटीन आएगा, उसके बाद एटीन आएगा और लास्ट में जो है वन आएगा। तो ये देखो यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करके देखते हैं, यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया तो ये देखो यहाँ पे ट्वेंटी वन है, इसके बाद ट्वेंटी है, उसके बाद नाइनटीन है, उसके बाद एटीन है, उसके बाद सेवनटीन है, उसके बाद सिक्सटीन है और लास्ट में देखो यहाँ पे वन है।
क्योंकि हमने कंडीशन क्या लगाई हुई है x is greater than zero, तो ग्रेटर देन जीरो है तो यहाँ पे वन आएगा लास्ट में, और यहाँ पे हमने इनिशियल वैल्यू क्या ली हुई है ट्वेंटी वन, तो यहाँ पे इनिशियल वैल्यू ये देखो ट्वेंटी वन है। तो इस तरह से For loop यहाँ पे काम करता है। तो इस वीडियो में हमने loopingstatement में For loop के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।